हम सिव विवाह की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं कावण कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू सम्भू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना थूके ना तेरी जे हो भूले ना पूर्व काल में रजन लगे जब ब्रम्हाजी स्रिष्टी उनकी भौह से प्रकट होई ठीक सुन्दर यूती ब्रम्हाजी ने दिया उसको संध्या देवी ना ब्रम्हाजी को किया उसने हात जोड प्रणा फिर इक युवक प्रकट हुआ है लिए पुष्प के बाद ब्रम्हाजी ने दे दिया उसको कामदेव फिर ना ब्रम्हाजी फिर कामदेव को ये बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यों संभो जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना थो के ना तीजे हो बोले ना तुम हो ना थो के ना तीजे हो बोले ना बोले कामदेव से घंभा काम ऐसा कर दो सभी बाडियों में तुम जाकर प्रेम काम भर दो ब्रम्हाजी के पास थे बैठे जितने रिसी मुनी आज बाड में कामदेव के सक्ती है भर दी कामदेव माने जो ब्रम्हा ने वचन कहे अपने बाड़ वहां बैठे हुए रिसियों पर चला दिये ब्रह्म्हा संग फिर सारे रिसिगण हुए है कामा तुल नजर पड़ी संध्या देवी पर देख गई वो डेव सभिरिसिगण और ब्रह्म्हा मुझसे क्या चाहते है पावन कथा सुनाते है माता सति संग स्यू संभू जब व्याहर चाहते है हम कथा सुनाते है तुम हो ना थो के ना एली जय हो भूले ना तुम हो ना थो के ना एली जय हो भूले ना उनकी नौ मुद्रिष्टी संधा सहन कर पाई पिता समान वो मान रहे थी लाज बड़ी आई मुनिवसिट की आग्या लेकर वो वन में आई भूले जी को किया पसन और देने लगी दुहाई भूले जी क्या दोस है मेरा इतना जरा बताओ मुक्ती का भी कोई रास्ता आप मुझे समझाओ कहने लग भूले प्रम्हा ने अच्छा नहीं किया उचित समय आने पर उनको कर्म कि मिले सजाओ एक उपाए वो संध्या को फिर बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सुसंभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम होना तो किना तिर जे हो भूले ना तुम होना तो किना तिर जे हो भूले ना मेद्यार इस परवत नीचे यग्य रहे हैं कर हवन कुंड की बनो आहोती तुम तो वहां जाकर मोक्ष प्राप्ती को संध्या तुम फिर तो पाओगी मेद्यार इसी की पुत्री बन कर फिर तुम आओगी जाकि हिमाले पर पत पर फिर तप करना तुम खो तच्छ की पुत्री सती रूप में होगा जन्मिक आओ त्रेता युग के आरंभ तक तुम ये कर पाओगी एक बड़ा योग वर फिर तुम देवी पाओगी इतना कहकर अंकर धान भोले हो जाते हैं पाओवन कथा सुनाते हैं माता सति संग सु संभू जब व्याहर चाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना पिर जय हो भोले ना तुम हो ना तो के ना पिर जय हो भोले ना ब्रह्मा के उस कर्म का फिर भोले को आया त्या प्रम्ह लोक में जा करके फिर उनका किया अपमान कहने लग क्या प्रम्हा जी तुम्हे लाज नहीं आई खुद की ही पुत्री पर का मुक नजरे दोडाई फिर अपमान का बदला प्रम्हा जी ने लेना चाहा काम देव को बुला पास उनको ये समझाया बोले जी की देह में जाकर करो काम संचाय भुला नहीं पाया मैं भोले का किया दुर्व्योहा लेके रति को काम देव कैलास प्याते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग स्यू संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना थो के ना तीजे हो भूले ना तुम हो ना थो के ना तीजे हो भूले ना बोले पे पर काम देव काना कुछ असर हुआ आकर प्रम्हा जी से वो तो मांगने लगे छमा ब्रम्हा जी कुछ सोचके हैं विष्णू के पास आए विष्णू जी ने फिर ब्रह्म्हा को दिया हैं पतलाए उचित नहीं है ब्रह्म्हा जी भूले से छल करना कोधित जो बोले हो गए तो पड़े डंड भरना हम दोनों ही जाकर भूले जी को समझाते हैं हुआ हमारा आप भी क्यों ना प्याह रचाते हैं करके विचारिये वो भोले के पास में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सति संग सु संभू जब प्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तो के ना दिरी जे हो भोले ना तुम हो ना तो के ना तिरी जे हो भोले ना बोले ब्रह्मा विश्नो बोले इतनी विंती हैं मिने अरे धांगनी नहीं किसी को मुक्ती मिलती हैं हम जैसे ही आपको भी अब व्याह रचाना होगा तक्ष प्रजापती की पुत्री को अब अपनाना होगा बड़े घोर तपसे है उन्होंने कन्या ये पाई और नहीं कोई आदिसत्ती सत्ती रूप में है आए भोले जी ने मान लिया प्रम्भा विष्णू का कहा धूम धाम से सती की संग में हुआ भोले का विवा भूत प्रेत भी भोले की बारात में आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तीजे हो लेना तुम हो ना दो के ना तीजे हो लेना तीन लोक में सिव विवाह की हो रही है जरचा ते भी ते उस अब सीस जुकाएं करें पुस्प वरसा सिव मैं हो गया था भग तो ये सारा ही संसा कूज रही शहनाई शुकी हो रही जैजे का फिर तो घड़ी विदाई की भी आही जाती है पिता दक्ष को छोड सती स्यू को अपनाती है दूला रूप में खूब सजे है भोले भंगारी देख रहा संसारी शुकी लीला है नारी सती को लेकर संग फिर वो कैलास पे आते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना धूके ना बिर जै हो भोले ना तुम हो ना धूके ना बिर जै हो भोले ना साथ सती के एक दिन वो तंदग वन आते हैं राम लखन सीता की खोज में उन्हें दिख जाते हैं दूर से देखा भोले ने तो किया उन्हें प्रना बोली सती किये बोले ये तो मानो है या साधारन मानों के आके आप कसी से जुका बोले जी मुझे को बत लाए इसमें भेत है क्या बोले ने फिर माता सती को सत्य है वचन सुनाए खुद स्री विष्णू रामोतार मिले के जन्म है आए इसलिए हम सिरी राम को सीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिउ संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना दो के ना तिर जे हो बोले ना बोले की बातों कसती को न विश्वास हुआ लूगी परिक्छा मैं इनकी मन में है प्रड़ किया सीता मा का रूप बना के लाम के पास है आई सिरी राम ने आदर से अपनी गर्दन है जुकाई बोले माता ये क्या आपके मन में आया है छोड़िक भोले को सीता का रूप बनाया है सुनके राम के वजनों को ने लाज बड़ी आई मागी माफी भोले से बड़ी वो तो पच्चताई बोले सती का फिर सारा संदेह मिटाते है पावन कथा सुनाते है माता सती संग सिव संभू जब प्याह रचाते है हम कथा सुनाते है तुम हो ना तु के ना तिर जे हो भोले ना फिर परियाग में सब मुनियों ने महायग्य है किया ब्रम्हा विष्णू भोले और दक्ष लिये यग्य में बुला ब्रम्हा विष्णू और मुनियों ने दक्ष को किया परणा लेकिन भोले जीन दिया ना उनकी और कोई ध्यान राजा दक्ष को भोले की नापात पसंद आई लगे सोचने क्यूं कुत्री मैंने इन संग ब्याही महायक राजा दक्ष ने फिर तो करवाया अभी को भेजा नियोता ना भोले को बुलवाया बोली से उसे सती के हम भी अग्यम जाते हैं पामन कथा सुनाते हैं माता सती संग सु संभू जब जाहर चाते हैं तम कथा सुनाते हैं तुम हो ना धूकिना तीजे हो बुले ना तुम हो ना धूकिना तीजे हो बुले ना कहने लगे बोले मेहमान जो होते बिना बुलाएं होता ना सम्मान कहीं ये तुम्हें रहे समझाएं लेकिन सतीन मानी ना भोले की बात कहीं पिता की अग्य में वो तुम बिना बुलाएं पहुच गएं राजा दक्ष सादर कर रहे थे सबका ही सम्मान भोले के लिए ना रखा था लेकिन कोई अस्था बोली पिता को आपने ये तो अच्छा नहीं किया भोले का अपमान सती से गया था नहीं सहाँ कटू वचन फिर राजा दक्ष कुछ उन्हें सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग सिल संभू जब प्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना थो के ना तिर जे हो भूले ना तुम हो ना थो के ना तिर जे हो भूले ना होनी तो बलवान है लेकिन होकर ही रहती अपने प्राणों की माता सती ने दे दिया होती देखा जो सब देवों ने करने लग द्राही मा ना जाने अब क्या होगा इस स्रिष्टी का अंजान सुगन दोडे दोडे फिर भोले के पास आये हमन कुंड में कूदी माता रहे हैं बतलाए खुल गया तीसरा नेत्र भोले क्रोध में है आये जलती हुई सती को फिर हाथों में लिया उठाए लेकिन जलती हुई सती तान्दों दिखलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संगस्यू संभू जब जयाहर जाते हैं कम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना बीजे हो भूले ना तुम हो ना तु के ना बीजे हो भूले ना श्यू के टांडों से क्रापे हैं भकतों तीनों लों प्रम्हा बोले विश्नों से इसे आप ही सकते रों माता सती जलती हुई जब तक है भोले के हार क्रोध की ज्वाला भोले की मुस्किल होनी है सार विश्नों जी ने सोच समझ कर एता खेल रचाया दिया सुदर्सन छोड सती को टुकडों में विखनाया इक्यावन जगहों पे माता सती के अंग विखरे शक्ति पीठ के नाम से जाने जाते हैं तब से लेकिन भोले सांत नहीं फिर भी हो पाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यों संभू जब व्याहर चाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुके ना दीजे हो लेना तुम हो ना तुके ना दीजे हो लेना वीर भत्रे और ताली का बोले ने किया निर्मा बोले जांकर करो तूर जो दक्षि किया अभिमा यग्य करो विध्वन से काट के सीस भी तुम लाओ स्यूनिन्दा जिसने भी सुनी है उसको सबक सिखाओ वीर भत्रे और काली ने किया फिर मैं साही का किया यक्य विध्वन से और फिर तक्षि का काम तमाओ सभी देव ताए कत्रित होस्यू की सरण में आए हुआ गोर अपराद छमा इस भोलिक की जाए करो तक्ष को माफ आप भोले कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं माता सती संग स्यू संभू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तुके ना तिर जे हो लेना तुम हो ना तुके ना तिर जे हो लेना आकिर भोलेने देवों की विंतिली है मार सब देवों को माफ किया और तक्ष को जीवन दा राजा दक्ष ने फिर भोले कोशी से जुकाया है एहंकार मेरा आपके आगे टिक नहीं पाया है फिर तो राजा दक्ष कभी मोयक संपूड हुआ सुव विवाह का ये किस्सा भी अब तो पूड हुआ डीयस पाल ने गाया सब्धा वक्ती भाओं से फोजी सुरेस ने लिखना सुरो किया नम हुषवाए से मेरी क्या ओकात आप मेरी कलम चलाते हैं पांबन कथा सुनाते हैं माता सती संग सु संभू जब व्याह रचाते हैं हम कथा सुनाते हैं तुम हो ना तु के ना पिर जे हो भूले ना